तो मंथली कैंडल में bank nifty में अभी भी शूटिंग स्टार एक्टिवेट हुआ नहीं और हम क्रैश से इतू सा लेवल से बच गए। मैंने आप लोगों से लास्ट वीक भी यही डिस्कस किया था कि ये मंथली कैंडल के नीचे एक बार निकलना चालू करेगा, भयंकर मार्केट में एक क्रैश आ सकता है, मार्केट अच्छा डीप करेक्शन कर सकता है, लेकिन मार्केट अपने लोस को रेस्पेक्ट कर दिया और हमें एक क्रैश से बचा लिया। अब हम देखेंगे आने वाले वीक पे हम किस तरह से bank nifty और Nifty में ट्रेड कर सकते हैं, आने वाला वीक कैसा हो सकता है और मंडे के सेशन यानी कि सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को हम Nifty और bank nifty में कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing well. चलिए एक बार bank nifty से स्टार्ट करते हैं। I am assuming bank Nifty हम सबका फेवरेट है। तो मंथली कैंडल लास्ट मंथ का कैंडल शूटिंग स्टार टाइप का बनाया या नेगेटिव कैंडल बनाया। अब ये नेगेटिव कैंडल के नीचे जैसे निकलेगा तो हम एक्टिवेट हो जाएंगे, लेकिन अभी तक निकला नहीं, रिस्पेक्टेड बाय फ्यू पॉइंट्स। तो हमारे लिए जो प्रेशर पॉइंट हो जाएगा नीचे का, याद रखना 43,800 के नीचे डेली बेसिस पे जिस भी दिन bank nifty क्लोज करना चालू करेगा हम एक मेजर करेक्शन की तरफ चले जाएंगे, कहीं ना कहीं 40,000 की तरफ। याद रखिए ये वाला चीज को बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। 43,800 के नीचे डेली कैंडल में closing is going to be very bad for us, ठीक है, ओके। अच्छा, अब वीकली चार्ट में एक बार देखेंगे, वीकली चार्ट में क्या हुआ है। जैसे हमने डिस्कस किया था, अब एक दो वीक थोड़ा बहुत यहाँ पे नॉन ट्रेंडिंग था, अब एक और ट्रेंडिंग वीक आपको देखने को मिल सकता है, ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ की, दोनों का ही लेवल्स खुला हुआ है। ऊपर का ज्यादा इंटरेस्टेड हम रहेंगे बिकॉज कुछ सर्टेन पॉइंट्स है नीचे की तरफ से, तो हम वो वाला भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। एक डोजी टाइप का वीक बना है। अब नेक्स्ट वीक क्या कर सकता है ना, आने वाले हफ्ता क्या कर सकता है, मार्केट जहां पे भी ओपन हो एक ट्रेंडिंग वीक दिखा सकता है, या तो इस तरह से, ठीक है, या तो इस तरह से कुछ भी एक ट्रेंडिंग वीक दिखा सकता है आपको, ठीक है, ओके। तो गेट रेडी। अब डेली में चले जाते हैं। डेली में क्या हुआ है, पिछले कुछ दिनों से मार्केट में क्या हो रहा है ना, gap up gap down gap up gap down gap up gap down gap up gap down ऐसे ही चलता आ रहा है, बिकॉज अनसर्टेनिटी है मार्केट पे, वार का माहौल है, उसके साथ साथ ग्लोबल सेंटिमेंट थोड़ा कभी पॉजिटिव कभी डाउन कभी पॉजिटिव कभी डाउन। लेकिन एक बात याद रखना, हमारा इंडियन मार्केट बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, हमारा इंडियन मार्केट बहुत ज्यादा ट्राई कर रहा है अपसाइड जाने के लिए, बिकॉज अपसाइड का लिक्विडिटीज पड़ा हुआ है इसके पास। तो जिस भी दिन ग्लोबल सेंटिमेंट थोड़ा बहुत हल्का होना भी चालू होगा, पॉजिटिव होने की जरूरत नहीं है, हल्का होना चालू होगा, हमारा मार्केट में एक अच्छा खासा रैली हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है, ओके। ये हो जाएगा, हमने डेली में एक बार डिस्कस कर लिया। अब हम जैसे पंद्रह मिनट पे जाएंगे आपको लेवल्स देखना हुआ मिलेगा पंद्रह मिनट चार्ट में। तो ये कहां कहां पे हम बाई कर सकते हैं। पहला जगह जो हम बाई कर सकते हैं वो आईसी सेटअप के वाइज होगा। इंस्टीट्यूशनल कैंडल सेटअप पे जिन्होंने कोर्स लिया है उनको पता है, और जिन्होंने नहीं लिया एक बार बता देता हूं। इस तरह का कैंडल ना तो आप बना पाएंगे, इस तरह का कैंडल ना तो आप बना पाएंगे, ना मैं ना कोई और, सिर्फ इंस्टीट्यूशंस के ऑर्डर पंच से इस तरह का कैंडल बनता है। अब ये कैंडल में बहुत सारा चीजें देखना पड़ता है, हर एक जगह पे इस तरह का कैंडल होने से इंस्टीट्यूशनल कैंडल नहीं होता, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते जो हमने कोर्स में बताया। तो इस तरह का इंस्टीट्यूशनल कैंडल जब आता है उसका लगभग 75% आप मान के चल सकते हो, वहां से एक बार फिर से बाइंग आ सकता है। अगर बाइंग कैंडल है, सेलिंग कैंडल है, तो उसका 75 के आसपास से एक बार 75% के आसपास से सेलिंग आ सकता है। तो जिन्होंने कोर्स लिया है आपको लोगों को एंट्री ज्यादा अच्छा मिल जाएगा, और जिन्होंने नहीं लिया है बस ये 75% के आसपास जैसे मार्केट आए, एक 15 मिनट सेटअप एक्टिवेट हो, वहां पे बाई कीजिए। 15 मिनट सेटअप मतलब कोई भी एक कैंडल क्लोज करे, उसके ऊपर निकले, वी आर गोना बाई। तो आईसी सेटअप को एक बार यूज करेंगे हम। ये कौन सा जोन हो जाएगा, आईसी सेटअप वाला जोन हमारे लिए ये जोन हो जाएगा 44,130 से एट्टी, ठीक है, forty four thousand one hundred thirty से जीरो एट्टी, ठीक है, ये हमारा जोन हो जाएगा forty four thousand one hundred thirty से जीरो एट्टी। ये जोन के सामने अगर मार्केट मंडे के सेशन में bank Nifty फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है, हड़बड़ाइए मत। ये जोन के सामने आके जिन्होंने कोर्स लिया ऐसे सेटअप को यूज कीजिए, जिन्होंने नहीं लिया पंद्रह मिनट सेटअप का वेट कीजिए। एक पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज करेगा, उसके ऊपर निकलेगा, वी आर गोना बाई, ठीक है। अब मान लेते हैं पंद्रह मिनट का सेटअप आया नहीं और नीचे गिरता जा रहा है, तो हम सेल भी नहीं करेंगे, बाई भी नहीं करेंगे, उसका रीजन मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। ओके, ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होकर नीचे का। इसके आसपास गैप डाउन पर भी हम वही सेटअप यूज करेंगे, बस इसके नीचे गैप डाउन खुलेगा तो हमारे लिए फाइनल थ्रेशोल्ड होने वाला है forty three thousand seven hundred ninety. Remember this zone, this is a very interesting zone, ठीक है, forty three thousand seven hundred ninety. अगर इसके नीचे गैप डाउन ओपन होता है, वेट कीजिए, ना बाई ना सेल। अगर सेवन नाइंटी के आसपास आके कोई बाइंग सेटअप मिलता है, वी आर गोना बाई। अगर यहाँ पे आके कोई लिक्विडिटी ग्रैब मिलता है, वी आर गोना ग्रैब। कोई बियर ट्रैप मिलता है, वी आर गोना बाई, ठीक है। बस हम सेल नहीं करेंगे कल का दिन। अगर कल का दिन इसके नीचे क्लोज कर देगा तो आने वाले टाइम पे we are going to sell, ठीक है। ओके, ये हो जाएगा गैप डाउन ओपनिंग पे। अच्छा, अब मान लेते हैं कि गैप डाउन ओपन ना होके गैप अप ओपन हो गया या फ्लैट ओपन होके ऊपर चला गया। अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट ऊपर जाता है, वेट कीजिए एक priceaction का, बस एक priceaction आ जाएगा, we are gonna buy. Price action मतलब इस तरह का एक priceaction, ये एक priceaction है, देख रहे हैं ना आप लोगों को, ये एक छोटा सा एक priceaction है, ये एक फिर से एक priceaction है, उस तरह का priceaction आ जाएगा ऊपर जाकर छोटा सा, वी आर गोना बाई, डेलो का एसएल हाफ क्वांटिटी बाई करेंगे, बिकॉज ये अनमिटिगेटेड जोन होगा तो हो सकता है ये ट्रैप करके फिर निकले, तो हम क्या करेंगे, आधा क्वांटिटी बाई करेंगे, वेट करेंगे, अगर टारगेट तक आ गया तो आधा क्वांटिटी बुक करेंगे, अगर फिर से नीचे आ रहा है वेट करेंगे, घबराएंगे नहीं, और ये जोन के आसपास और आधा को डिप्लॉय करके एवरेज कर देंगे अपने price को, और थोड़ा सा नीचे एसएल लगा के साढ़े सात सौ तक का टारगेट रहेंगे। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, अपसाइड जाने का ज्यादा चांसेस है। अभी भी मार्केट ने, bank Nifty ने साढ़े सात सौ का इक्वल हाइस को टेक डाउन नहीं किया है, तो कहीं ना कहीं मार्केट ये लिक्विडिटी तक जाने की बहुत ज्यादा कोशिश करेगा, ठीक है। ये हो जाएगा फ्लैट ओपन होकर ऊपर का। अगर गैप अप ओपन होता है, कहां पे ओपन होता है, ये जोन के ऊपर ओपन होता है, ट्रेड करने जैसा कुछ होगा नहीं, सेकंड हाफ में देखेंगे। और अगर बीच में कहीं पे गैप अप ओपन होता है तो मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पे खेल दिखा सकता है, तो आप कोई इंटरनल स्ट्रक्चर्स का वेट कीजिए, कोई ट्रायंगल पैटर्न हो गया, ठीक है, कोई आपका रेंज हो गया, तो इंटरनल स्ट्रक्चर्स का वेट कीजिए और ट्राई कीजिए forty four thousand one thirty के आसपास अगर मार्केट आए तो बाई कीजिए, बिकॉज बाई इन डिप हम करेंगे तो हमारा एसएल भी छोटा रहेगा और टारगेट भी अच्छा खासा आएगा, ठीक है। याद रखिए, अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है वेट कीजिए, सेकंड हाफ में हम देखेंगे, बिकॉज मंडे है, सेटल होगा फर्स्ट हाफ में, और कल हम लाइव में आएंगे तो एक साथ हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये हो जाएगा bank Nifty का सारा पॉसिबल सिनेरियोज। अब थोड़ा सा Nifty देख लेते हैं, Nifty में कौन सा कौन सा क्या क्या लेवल निकल के आने वाला है। Nifty में सिमिलर काइंड ऑफ अगर हम मंथली चार्ट से एक बार देखेंगे, थोड़ा सा भी जो वीकनेस था ये मंथ ने अच्छा खासा कवर कर दिया। अब Nifty ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है हमें as compare to bank Nifty. Okay, weekly chart में देखिए यहाँ पे Nifty में वॉलेटिलिटी आ रहा है, तो अगर Nifty क्या करेगा ना, अगर फिर से ऑल टाइम हाई के पास जाएगा, एक बार फिर से सेल ऑफ आ सकता है, फिर जाए फिर आए, लेकिन एक वॉलेटिलिटी सेशन रहेगा Nifty में। वीकली चार्ट में हमें यह दिख रहा है। ओके, अब डेली में चले जाएंगे, डेली में क्या हो रहा है नहीं हो रहा है थोड़ा सा हम देखेंगे। डेली चार्ट में Last day gap down open हुआ और बाइंग प्रेशर। अब मैं आपको यही बता रहा हूँ, गैप डाउन ओपन हो सकता है मार्केट, लेकिन बाइंग प्रेशर अच्छा आ जाएगा जस्ट बिकॉज हमारा मार्केट स्ट्रांग है। तो bank nifty में भी अगर घबराइएगा मत, अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है ना ये सारे जोन के नीचे, तो वेट कीजिए, हर बार आइए मत, देखिए 43,790 को रिस्पेक्ट कर रहा है कि नहीं। अगर डेली कैंडल में इसके नीचे क्लोज करेगा तो ही हम नेक्स्ट डे में सेल करेंगे, अदरवाइज पंद्रह मिनट पे इसके नीचे निकलते ही सेल नहीं कर सकते, बहुत थ्रेशोल्ड वाला पॉइंट हो गया हो, हो जाएगा ये। तो रिमेंबर दैट, ठीक है। एक दिन आप बाद में ट्रेड करेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं होगा, लेकिन जल्दबाजी में ट्रेड करेंगे कैपिटल चला जाएगा तो आपके लिए मुश्किल ही मुश्किल है, ठीक है। ओके, ये हो जाएगा bank nifty का। अच्छा, Nifty में क्या है, नहीं है, डेली कैंडल आया है तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग हमें बुलिशनेस देखने को मिला है। अब हम थोड़ा सा पंद्रह मिनट और वन आवर में जाएंगे। वन आवर में क्या हुआ है, क्या हमें वन आवर में कुछ सिग्निफिकेंट दिख रहा है? वन आवर में हमें कोई सिग्निफिकेंट नहीं दिख रहा है। अब मार्केट के पास जो लिक्विडिटी पड़ा हुआ है वो ये जोन का लिक्विडिटी पड़ा हुआ है, इसको टेकआउट करने मार्केट जा सकता है, ठीक है। ओके, अच्छा, अब पंद्रह मिनट पे जाएंगे। पंद्रह मिनट का चार्ट पे यहाँ पे एक छोटा सा इंबैलेंस था, ठीक है, पंद्रह मिनट पे नहीं है, वन मिनट पे एक छोटा सा इंबैलेंस था यहाँ पे, तो वो 19,717 यहाँ तक मार्केट एक बार आ सकता है, तो वेट कीजिए यहाँ पे। और इसके बाद Nifty में बहुत कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हो रहा है, जैसे Nifty में यहाँ पे एक ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल एक ट्रेंड लाइन जैसा है, ठीक है, इसको एक बार टेकआउट करने आ सकता है। उसके साथ साथ Nifty में लिक्विडिटी कहाँ कहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ पे एक बार लिक्विडिटी पड़ा हुआ है और दूसरा पड़ा हुआ है यहाँ पे एक बार लिक्विडिटी पड़ा हुआ है, ये दोनों जगह पे लिक्विडिटी पड़ा हुआ है। तो Nifty नीचे में कहीं से भी एक बार सपोर्ट ले सकता है, याद रखिएगा। तो आपको क्या देखना है, ये येलो लाइन को मैं हटा रहा हूँ बिकॉज ये बहुत ईजिली टेकआउट कर देगा मार्केट, ये इंबैलेंस को फिल आउट कर देगा, तो इसको हटा रहा हूँ और ये दो जोन को देखेंगे हम, ठीक है। तो ये जोन कौन सा हो जाएगा, मैं इसको एक जोन बना देता हूँ एज कंपेयर टू, मैं इसको एक जोन बना देता हूं ताकि आप लोगों को देखने में और ज़्यादा आसानी हो। ये एक ट्रेडिशनल ट्रेंड लाइन है और ये जो जोन हमारे लिए इंटरेस्टिंग जोन होने वाला है वो ये वाला जोन हो जाएगा, ठीक है, वो ये वाला जोन हो जाएगा हमारे लिए इंटरेस्टिंग, जो हो जाएगा कहीं ना कहीं 19,664, ठीक है, ये जोन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो मार्केट अगर मान लेते फ्लैट ओपन होता है market, just like bank Nifty, flat open होकर नीचे आएगा, हड़बड़ाइए मत। bank nifty के पास भी वहां पे एक अच्छा इंस्टीट्यूशनल वाला सेटअप है, जोन है, और Nifty के पास भी यहाँ पे एक डिमांड एरिया हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पे आके एक पंद्रह मिनट का कैंडल सेटअप एक्टिवेट हो जाएगा, मतलब एक पंद्रह मिनट का कैंडल हो गया, उसके ऊपर निकला, वी आर गोना बाय, ठीक है, और नीचे का एसएल दे देंगे और कहीं ना कहीं ये जोन तक का टारगेट लेंगे और उसके बाद ट्रेल करते चलेंगे। मार्केट 19,850 तक एक बार स्मूथली लिक्विडिटी को लेने जा सकता है, तो हम ट्रेल करते चलेंगे, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा अगर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो। इनकेस मान लेते हैं फ्लैट ओपन होकर नीचे आया और यहाँ पे रुका नहीं, तो क्या हम शॉर्ट कर देंगे? बिल्कुल नहीं। शॉर्ट तभी करेंगे जब डबल priceaction नीचे की तरफ आ जाएगा। डबल मतलब डबल मतलब ये हो जाएगा, आप मान के चल सकते हैं ये है एक सिंगुलर priceaction, और अगर ऐसे होगा तो ये हो जाएगा डबल priceaction. तो मतलब अगर तोड़ा ऊपर गया, तोड़ा फिर तोड़ रहा है, तो हम कंफर्म हो जाएंगे ट्रेंड थोड़ा बेंडिंग हो चुका है, तो हम जाके शॉर्ट करेंगे। अदरवाइज शॉर्टिंग के बारे में हम तभी सोचेंगे जब एक दिन ये सारे लेवल्स के नीचे क्लोजिंग आना शुरू होगा। इससे क्या हो जाएगा ना, अगर एक दिन में क्या होता है ना, नॉर्मली तीन बजे एक मूवमेंट आ जाता है, ढाई बजे लास्ट हाफ में। अगर कल मान लेते मार्केट नीचे आ रहा है और हम जल्दबाजी में शॉर्ट कर देंगे तो हो सकता है सेकंड हाफ में वो रिकवर कर जाए, लेकिन अगर सेकंड हाफ में रिकवर नहीं कर पा रहा है तो हम श्योर हो जाएंगे कि मार्केट पे अभी फिर से सेलिंग प्रेशर आ रहा है, तो हम नेक्स्ट दिन से खुलते ही शॉर्ट कर सकते हैं या शॉर्टिंग मेंटालिटी से आ सकते हैं। तो मार्केट को आपको समझना पड़ेगा मार्केट कहां पे क्या आपसे बोलना चाह रहा है, ठीक है। ओके, ये हो जाएगा अगर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तो ये जोन के आसपास से हम पंद्रह मिनट सेटअप पे बाई करेंगे। अगर तोड़ के नीचे आ रहा है we will ignore at least for second half, ठीक है, ओके। अब गैप डाउन ओपन हो रहा है, जब तक इसके आसपास है वही पंद्रह मिनट का सेटअप हम यूज करेंगे, वही similar plan gap flat open के नीचे का। इनकेस इसके नीचे गैप डाउन ओपन हो रहा है, I will personally like to see first half क्या हो रहा है, फर्स्ट हाफ में रेंज बना रहा है या दरदरा के गिर रहा है। अगर रेंज बना रहा है तो कहीं ना कहीं वो सस्टेन होने की कोशिश कर रहा है, और अगर दरदरा के गिर रहा है तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तो हम उस तरह से अकॉर्डिंगली प्लान करेंगे, ठीक है, ओके। अच्छा, अब मान लेते हैं फ्लैट ओपन के ऊपर गया, अगर फ्लैट ओपन के ऊपर जा रहा है, रिमेंबर दिस, ये ट्रेंड लाइन बहुत अच्छा ट्रेडिशनल बन चुका है, कहीं ना कहीं एक बार लिक्विडिटी को लेने आएगा तो हो सकता है फ्लैट ओपन के ऊपर जाए, फिर तोड़े, यहाँ पे लोगों को शॉर्ट करवाए और यहाँ पे जो लोग पहले बाई करे थे उनका एसएल ले ले, उसके बाद मार्केट स्मूथली जाए। तो ये ट्रेंड लाइन पे liquidity grab आपको मिलता है, वहां पे आप बाई कीजिए। ट्रेंड लाइन पे आपको कोई बेयर ट्रैप मिलता है तो वहां पे आप बाई कर सकते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा फ्लैट ओपन के ऊपर का। अच्छा, इनकेस बहुत एक और सिनेरियो हो सकता है, फ्लैट ओपन के ऊपर गया और ये हाइस को तोड़ रहा है, इनकेस अगर ये हाइस को तोड़ रहा है तो आप वहां पे एक बार छोटा क्वांटिटी लॉन्ग कर सकते हैं, बट अनएडवाइजेबल होगा बिकॉज सामने ही गड्ढा है इसका, ठीक है, ओके। ये हो जाएगा फ्लैट ओपन के ऊपर का। अब मान लेते हैं गैप अप ओपन होता है तो हम क्या करेंगे, गैप अप कहाँ पे ओपन होगा, ये ये जोन के बीच में गैप अप ओपन होगा तो हम उसको फ्लैट ही मान के चलेंगे। अगर इसके ऊपर ओपन हो रहा है, I will personally like to see the first half, because वहां पे क्या हो जाएगा, मार्केट गैप अप या गैप डाउन पे ऑटोमेटिक एक अलग सेंटीमेंट हो जाता है और दो हफ्ते दो दिन छुट्टी के बाद तो कहीं ना कहीं मैं सेटल होने की टाइम दूंगा एटलीस्ट बारह बजे तक। उसके बाद अगर मुझे कोई liquidity grab, उसके बाद या फिर मान लेते रेंज का इधर साइड का ब्रेकआउट या ट्रैप मिलेगा, या फिर मान लेते कोई स्मूथ priceaction नीचे की तरफ डबल बना दिया, तो मैं वहां पे शॉर्ट कर सकता हूं ये जगह तक का टारगेट के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा Nifty का सारा पॉसिबल सिनेरियोस। तो आशा करता हूं आप लोग ध्यान से ट्रेड करेंगे, मंडे को हड़बड़ाएंगे नहीं बिकॉज सैटरडे संडे छुट्टी था। आपको भी अपने नजरें जमाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, बिकॉज क्या होता है ना, दो दिन छुट्टी के बाद ट्रेडिंग पे जैसे आप आएंगे आपका साइकोलॉजी भी थोड़ा सा हल्का रहेगा। तो एक दिन टाइम ले लीजिए, खुद के साथ देख लीजिए, मार्केट को हाथ सेट कर लीजिए, हल्का क्वांटिटी रखिए, सेटल होने का टाइम दीजिए मार्केट को, उसके बाद जाने के बाद आप लोग एक क्लियरली प्रॉपर ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो do like share and subscribe. नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार कोर्स का भी चेकआउट कर लीजिए। अभी भी ऑफर चल रहा है, आज रात तक ऑफर चलेगा। तो start your learning, then remove the L, और उसके बाद एक स्मूथली अपने कैरियर को लर्न के साथ, एक लॉजिकली के साथ, ऐसा नहीं कि मतलब ये हैमर के ऊपर बाई, शूटिंग स्टार के नीचे सेल, रेंज ब्रेकआउट पे बाई, ये सब चक्कर भूल जाइए, बिकॉज लिक्विडिटी मार्केट पे जितना आ चुका है, you have to be smart enough to you know grab the liquidities, you have to be you have to be very knowledgeable to you know counter the market. Because क्या हो रहा है ना, अभी हर कोई अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे बाई या सेल करेगा, who's gonna sell, who's gonna do the opposite. तो ध्यान से कीजिए, स्मार्टली प्ले कीजिए और बहुत आगे जाइए ट्रेडिंग से धीरे धीरे। Trust the process, slow and steady. हमेशा याद रखिए ट्रेडिंग में slow is fast and fast is slow. चलिए आज के लिए इतना ही। Take care and bye bye. Do like the video and subscribe the channel.